न्यूरॉन का स्ट्रक्चर आप लोगों ने बस बनाया, ठीक है? न्यूरॉन के स्ट्रक्चर से मैं बात कर रही थी। That is these are also called as with different terms उनको हमने नाम दिए हैं। न्यूरॉन के स्ट्रक्चर में there is a receiving end which is called as a dendrite and a giving end which is called as a nerve ending ठीक है? तो वो नॉब लाइक स्ट्रक्चर होता है जो बिल्कुल डाउन पे होता है और रिसीविंग एंड होता है डेंड्राइट जो कि टॉप पे होता है, ठीक है? Not depending upon कितने डेंड्राइट और कितने नर्व एंडिंग्स हैं, उसके हिसाब से हम इनको नाम देते हैं। पोलर का मतलब क्या है? पोल्स ठीक है? तो what are the poles poles are the dendrites और the nerve endings ठीक है? तो ये दो चीजें हैं हमारे पास, दो पोल्स हैं हमारे पास न्यूरॉन के स्ट्रक्चर के। कितने डेंड्राइट्स हैं, कितने नर्व एंडिंग्स हैं, उनके हिसाब से हमने इनको आगे फर्दर क्लासिफाई किया है, टर्म्स दिए हैं, डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज बनाई हैं। So that is number one is a multipolar. Multipolar as the name is saying, multi means many, polar means poles, ठीक है? तो मल्टीपल डेंड्राइट्स होंगे, मल्टीपल नर्व एंडिंग्स होंगे, क्योंकि रिसीविंग एंड्स अगर मल्टीपल हैं तो गिविंग एंड्स भी तो मल्टीपल होने चाहिए, ठीक है? So there is two or more, not two, two or more of the dendrites अगर हम कहें तो that is also going, ठीक है? अगर आप सिर्फ ये कहोगे कि टू पोल्स, वो गलत है। टू और मोर पोल्स लिखोगे वो गलत है, ठीक है? टू पोल्स का मतलब क्या है? That is bipolar, एक पोल ऊपर वाला एक नीचे वाला, that's it, है ना? तो two or more dendrites comprising two or more poles, ठीक है? सो मेनी पोल्स बनाएगा, यहाँ बहुत ज्यादा इसमें डेंड्राइट्स आ गए, टेकिंग एंड्स ज्यादा आ गए, तो ऑब्वियसली ये मल्टीपोलर हो जाएगा, ठीक है? So multipolar is basically in the brain, brain के पोर्शंस में, जैसे कि सेरिब्रल कॉर्टेक्स है, इसके अंदर ये बहुत ज्यादा जो न्यूरॉन्स होते हैं, they are having multiple number of the और many number of the dendrites to receive more of the signals. ऐसे ही होगा ना, कल हमने बात करी थी ब्रेन के स्ट्रक्चर के बारे में कि सीएनएस जो है that is main creating the neural actions and everything, है ना? तो सारा नर्वस टिश्यू का कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन कौन कर रहा है? That is the brain and the spinal cord, ठीक है? तो ब्रेन के मैंने कल आपको चार लोब्स भी बताए, कितने ज्यादा सिग्नल्स उठाता है, मतलब हर चीज उठाता है, except the reflex action, everything is being signalized and everything is being received by the brain, है ना? So this requires number of the receiving and the giving units, है कि नहीं? So इसीलिए जो हमारा cerebral is the part of the brain, that is the cerebrum, ठीक है? सेरिब्रम जो मैंने बताया था ना, maximum part of your brain जो है that is a cerebrum. पीछे सेरिबेलम आती है, छोटी brain, that is a cerebellum, और बीच में और बाकी छोटे छोटे पार्ट्स, ठीक है? So this is a cerebral cortex that is having the maximum of the multipolar units because it has to uh, give the impulse or the responses, it have to signalize at the same time to many of the organs.
ठीक है? So that is multipolar. Second is it can be bipolar. As the name is saying, bi means two, दो पोल्स। दो पोल्स कैसे बनेंगे? अगर डेंड्राइट ही दो हो गए तो वो तो मल्टीपल हो जाएगा, है ना? दो डेंड्राइट एक नर्व एंडिंग, पोल्स तो ज्यादा हो गए, है ना? सो बाइपोलर का मतलब क्या है? सिर्फ एक डेंड्राइट हो, ठीक है, ऐसा एक डेंड्राइट है, ये स्टार शेप आपका ऐसे साइटॉन आ गया, और उसके बाद ये अगर एक्सॉन है तो उसके आगे एक ही उसका नर्व एंडिंग हो, ऐसा कुछ, है ना? So creating only two of the poles, right? So this is taking from one, giving to the another end. ऐसा स्ट्रक्चर हमारी आई की रेटिना के ऊपर होता है, that is receiving a single, सामने से उसने रिसीव की सारी सिग्नल्स और पीछे मतलब अपनी ऑप्टिक नर्व्स पे दे रहे हैं, यहाँ रेटिना के ऊपर दे रहे हैं information. Retina in turn is connected with the optic nerves, है ना? So this is bipolar, that is having just two poles, means one dendrite and this is one dendrite and one nerve ending. Multipolar में मल्टीपल एंड्स आ गए, सेम कैसे है? मैंने अभी यही तो बताया ना, जैसे बाइपोलर के कंडीशन में मैंने बोला है कि अगर इसमें बहुत सारे डेंड्राइट्स आ गए ऐसे, है ना, ये स्टार शेप आपका साइटॉन आ गया, तो इसमें ये तो कितने सारे तो यही हो गए डेंड्राइट्स, दो तो यही है, फिर पीछे नर्व एंडिंग कोई तो होगी, नर्व एंडिंग भी तो होगी ना, तो वहाँ जहाँ एक ये दो ये तो तीन तो यही बन गए, तो फिर बाय टर्म नहीं ना लगाएँगे। ऐसा वो केस है मल्टी का। Multi means it is having numerous of the dendrites and hence numerous of the nerve endings as well. तभी वो मल्टीपल एंड्स बनेंगे, मल्टीपोलर, ठीक है, लेता भी ज्यादा से है और देता भी, सिग्नलाइज भी ज्यादा को करेगा, ठीक है। हाँ, सिर्फ दो, दो एंड्स, एक से लिया दूसरे को दे दिया, बस that's it, ठीक है। मल्टीपल यूनिट्स नहीं है ना, मल्टीपल चीजें नहीं है उसमें अटैच्ड, सीधी सी बात है। यहाँ पे मल्टीपल यूनिट्स नहीं है, यहाँ पे क्या है, सिर्फ एक आपकी इमेज जो आ रही है, जो लेंस से जो रेज आ रही है वो, और दूसरा जो उसने रेटिना के ऊपर कोड करना है वो खत्म, और तो कुछ है ही नहीं है। ऐसा तो है नहीं हमारा नोज का सिग्नल भी इधर ही जा रहा है आईज में, यहाँ हमारा बोलने का जो सिग्नलाइज्ड है वो भी यहाँ जा रहा है, इनवॉलेंट्री एक्शन भी यहीं पे जा रहे हैं, ऐसा थोड़ा ना है, है कि नहीं? सिर्फ एक ही एक्शन है, मतलब कहीं जहाँ एक एक्शन है, सिर्फ एक ही एक्शन है, वहाँ पे आपका ये बाइपोलर न्यूरॉन्स है। जहाँ मल्टीपल एक्शन है वहाँ मल्टीपोलर न्यूरॉन्स, ठीक है। दिस इज एग्जाम्पल, यहाँ पे लिख लो retina of the eye. Example is retina of the eye.
And so is unipolar also. Unipolar is when it is the embryological stages. अब यहाँ पे सिग्नल होता है, मतलब एक एम्ब्रियो, एम्ब्रियो के अंदर, फीटस के अंदर तो चेंजेस आती हैं, फीटस चेंजेस शो करता है ना कई बार, it is like, uh, putting some of the reactions also, like if the fetus is ejecting out some materials, it is not having the good health या कुछ ऐसा, तो इजेक्शंस भी आती हैं इवन मदर के अंदर, है ना। फीटस खुद में ही इजेक्शन सिग्नल प्रोवाइड करता है, फुली मैच्योर्ड फीटस जो है that provides a ejection signal to the mother body, तभी मदर की बॉडी में ऑक्सीटोसिन रिलीज होती है और वो लेबर पेन जो है वो शुरू हो जाती है, ठीक है, पिट्यूटरी ग्लैंड से जो ऑक्सीटोसिन रिलीज होता है। तो fetus in itself is providing those, uh, reactions, those responses, but जब तक वो एम्ब्रियो था तब तक तो उसको सिर्फ सिग्नल्स मिल रहे थे, वो दे नहीं ना रहा था आगे से कुछ। एम्ब्रियो ने चेंजेस नहीं शो करनी, embryo is not going to show certain changes, movements या कुछ भी, है ना, रिस्पॉन्सेज कुछ नहीं जनरेट करेगा। तो that is embryo is only taking the signal from the mother body but not giving out, that is why it is unipolar, ठीक है। So unipolar is when there is only one end of the, या one pole of the neuron, only to receive, not to respond, that is on the embryonic stages. It is why we call it as a unipolar. एक ही पोल है उसके ऊपर, एक ही एंड है, दूसरा एंड नहीं है क्योंकि इसने रिस्पॉन्ड नहीं करना। Getting? Okay, done. So this is what multipolar, bipolar, unipolar are the three categories of the neurons, depending upon what their structure concerned is, right? आपने बीच में मेरे ख्याल से न्यूरॉन का स्ट्रक्चर जो है वो अच्छे से कर लिया है ना, if not then you can tell me. Animal tissue में हमने अच्छा खासा पूरा full fledged diagram with labelling सब कुछ किया हुआ है, ठीक है। So the same diagram you have to copy. If it comes to be like the diagram to be drawn here, like draw the diagram of a neuron, then you will be drawing that one from the animal tissue. अगर आपको ये कैटेगरीज आती हैं या ये एग्जांपल इनडायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं तो आप ये करेंगे। Okay, done. So now coming to the next is the neuron का स्ट्रक्चर मैंने क्यों बनवाया था आपसे, ताकि आपके माइंड में आ जाए what is axolemma, what is axoplasm, what are the various structures concerned with it. अब आपको याद है न्यूरॉन का स्ट्रक्चर पढ़ के आए हैं, ठीक है। हम लोगों ने क्या किया, there is, अभी मैंने ग्राफ में बनाया था, there is a star shape structure, then the axon and the nerve endings, ऐसा, ठीक है। ऐसे स्ट्रक्चर बनाया ना आप लोगों ने, ऐसे लेंथ वाइज बनाया होगा, साइटॉन, एक्सॉन, नर्व एंडिंग्स, है ना। अब मैं उसको विड्थ वाइज बना रही हूँ। साइटॉन नहीं हम बना रहे, हम सिर्फ अपने एक्सॉन की बात कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ we are concern with the axon. This is generation and conduction of, generation and conduction of nerve impulse. अब हमें सिर्फ और सिर्फ बात करनी है अपने एक्सॉन के बारे में, क्योंकि वहीं से सिग्नल्स जो हैं वो ट्रैवल हो रहे हैं आगे, है ना। Generation and conduction of the nerve impulse. Nerve impulse कैसे जनरेट करती है सिग्नल को?
अगर नहीं याद है तो ये देख लो एक बारी, मैं इसको रफ में स्केच शुरू करके फिर इरेज कर देंगे, because we are not concerned with this neurons. तो इसमें देखो रिसीविंग एंड्स हैं, इन्होंने तो सारे सिग्नल्स उठा लिए as in the form of the, uh, electrical impulses और द केमिकल इंपल्सेस। केमिकल इंपल्स हमने पहले बात करी है ना, न्यूरोट्रांसमीटर्स याद है, साइनैप्स पे न्यूरोट्रांसमीटर्स आके लगते हैं और वो क्या है आगे वो, uh, गिव आउट करते हैं, that is the, uh, chemical secretion into this, है ना। They are having the receptors and hence it will be carried on to the next neuron that is within the cyton, है ना। फिर ये साइटॉन का कोई एक एज जो है वो एलोंगेट हो जाता है, बाकी सारे ब्रांच हो जाते हैं। एलोंगेटेड वाले को हम बोलते हैं एक्सॉन, राइट। तो ये एक्सॉन है और ये इसकी एक्सोलेमा है। ये किया ना हमने, this is the axolemma, this is the axon part of the neuron. Done. Axon के अंदर क्या है, यहाँ पे कौन सा फ्लूइड है present, what is the fluid present here, that is the axoplasm. Plasm present है। This is the membrane, exomembrane. This is the plasm, axoplasm, axolemma, axoplasm. Done, है ना। अब around this there are cells. What cells are there? Schwann cells, है ना। Schwann cells they provide a secretion which is called as myelin. Myelin present होती है तो माइलिनेटेड कहते हैं, नहीं प्रेजेंट होती है तो नॉन माइलिनेटेड कहते हैं। एंड फर्दर इनमें से जनरेट होती हैं आगे नर्व एंडिंग्स जो कि इस इंपल्स को आगे कैरी कराएँगी। डन, यही होता है स्ट्रक्चर, ठीक है। अब एक फ्लूइड है हमारे पास एक्सॉन का, दिस इज एक्सोप्लाज्म। दूसरा फ्लूइड है हमारे पास श्वान सेल का, दिस इज द न्यूरोप्लाज्म, याद है। दूसरा फ्लूइड यहाँ पे पड़ा है श्वान सेल्स में। Done, right. Now at the resting stage, while it is resting means when it is not conducting any nerve impulse, at the resting stage, at resting stage, what is there is, at the resting stage, the electrolytic or you can say the ionic concentration of the axolemma, axonal membrane जो है, that is to be understood at the resting phase सबसे पहले, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होता है, जो हमारा इनसाइड है, अब मैं बाहर वाले श्वान सेल्स को श्वान सेल की तरह नहीं बना रही क्योंकि ये बहुत बड़े-बड़े गैप शो करता है, आपको वो क्लियर नहीं होंगे। अब हमने जो इसमें डायग्राम बनाना है that also does not include this portion, ठीक है, क्योंकि अब हम ये वाला टॉपिक कंसर्न करने लगे हैं ना, तो now we are only going to take the axoplasm and the axolemma and the fluid around it. बाहर फ्लूइड है, ये तो अब समझ आ गया है ना, श्वान सेल का फ्लूइड है, ठीक है, मैंने मिटाया है, लेकिन आपको डायग्राम के लिए आपको इसमें समझाना है जिस तरह से ये कंसेप्ट चलेगा, तो उस तरह से आपको समझाने के लिए we have to take only the axolemma and the axoplasm and the fluid around it. Around with the fluid है न्यूरिलेमा। अब क्लियर हो गया ना ये स्ट्रक्चर हमारे को, ठीक है। अब रेस्टिंग फेज पे क्या होता है, the inside of this that is the axoplasm that has the potassium ions as the positively charged ions.
Positively charged ions which are also balanced by the negatively charged, negatively charged proteins. अंदर इसमें क्या है, रेस्टिंग फेज पे एक तो पॉजिटिवली चार्ज पोटेशियम आयंस हैं, दूसरा इसके अंदर नेगेटिवली चार्ज प्रोटीन्स हैं। डन। रेस्टिंग फेज के लिए this has the permeability for the sodium ions. यहाँ पे क्या है, अंदर इसके जो सोडियम आयंस हैं Na positive, these are comparatively lesser. Axoplasm के अंदर पोटेशियम आयंस आर मोर, ठीक है, potassium ions are more than the sodium ions. Sodium ions कम है अंदर एक्सोप्लाज्म के अंदर इनिशियली, ठीक है। सोडियम आयंस जो हैं वो कम थे, पोटेशियम आयंस ज्यादा थे रेस्टिंग फेज पे। जो पोटेशियम आयंस हैं they are also balanced by the negatively charged proteins. अब अगर मैं ये बोलूं कि हमारे पोटेशियम आयंस और नेगेटिव आयंस तो इक्वलाइज हो गए और सोडियम आयंस कंपैरेटिवली कम है, मैंने क्या बोली अभी, दो चीजें बोली, दो लिंक बोले मैंने। एक बोला मैंने पोटेशियम आयन ज्यादा है सोडियम आयन से, ठीक है। दूसरा हमने बोला कि पोटेशियम आयंस और नेगेटिवली चार्ज आयंस बैलेंस्ड है ऑलमोस्ट, मतलब नेट चार्ज यहाँ इस कंसेप्ट में जीरो हो गया, ये नेट चार्ज यहाँ पे जीरो हो गया, है ना। सोडियम आयंस हैं, नेट चार्ज पॉजिटिव दे रहे हैं, पर कंपैरेटिवली वो लेसर है as in comparison to the surrounding fluid. जो सराउंडिंग फ्लूइड है ना, उसके पास सोडियम आयंस बहुत ज्यादा है। बाहर वाली कंडीशंस क्या है, उलट है। जो बाहर की कंडीशन, सोडियम आयंस ज्यादा है as compare to the potassium ions, और नेगेटिवली चार्ज तो है ही नहीं। क्लियर हुआ? अब बाहर पॉजिटिव सोडियम भी है, पोटेशियम भी है, प्लस सोडियम ज्यादा भी है, तो नेट पॉजिटिव बाहर हो गया ज्यादा। और अंदर वाली साइड यानी एक्सोलेमा की जो इनर, अ, मेम्ब्रेन्स है, इनर साइड जो है, उसको हम अब नेट पॉजिटिव नहीं लिखेंगे। In comparison to the outer we will write it as a negatively charged membrane. समझ आया? सहज नहीं समझ आया? नेगेटिव हमने चार्जेस एज सच आपने वो केमिस्ट्री बेसिस चार्जेस नहीं लगाए मैंने, जो कि पॉजिटिव नेगेटिव कट गए, न्यूट्रलाइज हो गए, कुछ ऐसा नहीं है, ठीक है। सिर्फ इनकी कॉन्सेंट्रेशंस के हिसाब से। अब कॉन्सेंट्रेशन में क्या कहता है कि ये दोनों तो बैलेंस्ड है अंदर, है ना, सोडियम आयंस है पर वो ऑलरेडी इससे कम है, बहुत थोड़े हैं, जितने पोटेशियम आयंस है ना उनसे तो ऑलरेडी बहुत कम है। अब अगर हम बाहर वाली मेम्ब्रेन्स को देखें, यानी बाहर वाली साइड, बाहर क्या है इसके, अ, न्यूरोप्लाज्म, श्वान सेल वाला फ्लूइड है ना, उसके अंदर सोडियम आयन ज्यादा है पोटेशियम आयन से, जब सोडियम आयन सोडियम आयन को कंपेयर किया तो नेट पॉजिटिव ज्यादा कहाँ है? बाहर ज्यादा है। और प्लस हमारे पास पोटेशियम्स भी हैं बाहर, पर वो थोड़े कम है। अगर हम इन दोनों को बैलेंस कर देते हैं तो भी तुम्हारे पास ये नेट पॉजिटिव बाहर ज्यादा है। समझ आया ना? अगर ये भी कम है, ये भी कम है, ये बाहर कम है, ये अंदर कम है, तो इन दोनों को हमने बैलेंस कर दिया तो ये हमारे पास क्या हो गया, ज्यादा हो गया। सो ऑन एंड ऑल अगर हम बात करें ये सारी कंडीशंस को देखते हुए, at the resting stage what is happening is the positive charge membrane is from the outer side. ये बाहर वाली साइड पे जो इसकी मेम्ब्रेन है वो पॉजिटिवली चार्ज है और अंदर वाली साइड से it is negatively charge. It is not equivalent actually, जो नेगेटिवली चार्ज प्रोटीन्स की भी बातें कर रहे हैं ना, क्योंकि अमाउंट्स नहीं बताई हैं। नेगेटिवली चार्ज इसको दे रहे हैं, हो सकता है इन दोनों की जितनी कम अमाउंट है और प्लस ये पोटेशियम आयन है, इन दोनों को मिला के नेगेटिव चार्ज उससे भी ज्यादा है, ये भी हम कह सकते हैं, ठीक है। But it is known for कि पोटेशियम आयंस और ये बैलेंस करते हैं, राइट? समझे मेरी बात? ठीक है सहज, ये दोनों ऑलरेडी कम है, मतलब ये तो बैलेंस दे रहा है और ये भी कम है, तो नेगेटिवली चार्ज ऑब्वियसली ज्यादा होंगी क्योंकि मॉलिक्यूल टू मॉलिक्यूल नहीं गिनने हैं, है ना। काउंटिंग ऐसा नहीं है, ऐसा कोई फिक्स्ड नंबर्स नहीं दिए हुए हैं। तो यहाँ पे क्या है कि negatively charge is more than together both and hence it is negatively charge, हम ये कह सकते हैं, ठीक है। But we are not to write it. Writing में आपने यही लिखना है कि potassium ions and, uh, sodium ions में पोटेशियम ज्यादा है, सोडियम कम है, और नेगेटिवली चार्ज इनको बैलेंस करते हैं, दैट्स इट, ठीक है। डन, क्लियर हुआ? At the resting phase clear हो गया क्या प्रॉपर्टीज है? सोडियम आयन की वजह से बाहर पॉजिटिव चार्ज ज्यादा है, ठीक है। Now at the action potential, अब ये हमारे पास आ गई रेस्टिंग स्टेज है, रेस्टिंग पोटेंशियल एक्सर्ट करती है, this exerts the potential that is a pressure जिसकी वजह से ये रेस्ट पे ही रहेगी। मतलब जैसे हम लोग होते हैं, हमें अगर नहीं उठना है तो हम नहीं उठेंगे, हमें वेकअप नहीं होना है तो हम अपनी तरफ से पूरा प्रेशर लगाते हैं कि नहीं मेरे को नहीं उठना है, है ना। ऐसे ये है, the neuron is exerting a pressure that it has not to work right now, अभी इसको काम नहीं करना, मतलब समझ आई मेरी बात, ठीक है। So during those conditions when it is not conducting any impulse, at those conditions it is at the resting potential. For example at night, usually रात के समय में हमारे जितने, uh, इनवॉलेंट्री एक्शंस होते हैं they are all carried over, but the voluntary actions they are not, है ना। तो उस समय में हमारे सारे न्यूरॉन्स वॉलंटरी वाले रेस्टिंग फेज पे, समझ आया? They require that resting phase. इसके लिए भी आप दो टर्म्स और ऐड करो इसमें। जो नर्वस सिस्टम हमने किया था ना, पीएनएस सीएनएस, पीएनएस की आगे हमने कैटेगरीज कल करवाई थी आपको, दो तरह की शायद करवाई थी मैंने, तीन तरह, वही आगे आगे जो कैटेगराइजेशन जो भी करवाई थी उसी में ही एक और आप यहाँ पे डाल दो, that is the autonomic nervous system and the somatic nervous system. PNS की कैटेगरीज है, दिस इज पीएनएस का category, autonomic nervous system and somatic nervous system. अभी जो मैंने बोला ना कि न्यूरॉन्स जो हैं they are not possibly working for the involuntary actions they are, but for the voluntary actions they are not.
So the voluntary actions are provided by this nervous system. Voluntary action is provided by the somatic nervous system. मतलब जो वॉलंटरी मसल्स हैं हमारी, जैसे स्केलेटल मसल्स हैं, है ना, उनके साथ एक्शन जो जनरेट हो रहा है, that nervous system is called as a somatic nervous system. Autonomic वाला जो है, that is all including the involuntary actions and the involuntary, involuntary, uh, muscles. ठीक है, इनवॉलंटरी मसल्स को इन्वॉल्व करता है ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम। तो जब भी हमारी रेस्टिंग फेज पे ये न्यूरॉन्स है तो कौन सी होंगी, ऑटोनॉमिक वाली या सोमैटिक वाली? सिर्फ सोमैटिक वाली होंगी, है ना, क्योंकि ये स्केलेटल मसल्स को रोकती हैं काम करने से। ये स्मूथ मसल्स अनस्ट्राइटेड सबके साथ कनेक्टेड है, ये हमारी स्केलेटल मसल के साथ कनेक्टेड है। ठीक है, इनके भी आगे दो कैटेगरीज होती हैं, sympathetic and parasympathetic. Sympathetic parasympathetic, they are providing the opposite actions. ठीक है, जैसे sympathetic for example let's say it is providing the, uh, dilation of the cornea and the parasympathetic that provides a contraction of the cornea. ऐसा मतलब dilations and, uh, contraction हो गया, या मस्कुलर कंट्रैक्शन रिलैक्सेशन हो गया, हार्ट बीट में हार्ट का कंट्रैक्शन रिलैक्सेशन हो गया, तो opposite actions sympathetic and parasympathetic, वो ऑटोनॉमिक के आगे टाइप्स होते हैं। ठीक है, अच्छा ये समझ आ गया ना। अब रेस्टिंग पोटेंशियल पे कौन है? सिर्फ सोमैटिक नर्वस सिस्टम के parts, components, neurons that which show the resting potential. Done? हाँ जी, clear? Okay, next is now at action potential. Action potential मतलब एक्टिंग स्टेज जब इसकी आ गई, यानी जब इसको अब कंडक्शन करने का काम करना, conduction of the nerve impulse, ये कैसे करेगा? अभी मैंने जब ये डायग्राम बनाया था तो मैंने यहाँ पे अभी साइटॉन बनाया था, है ना। साइटॉन के लिए रिसीविंग एंड तो उसके डेंड्राइट्स है, वो ले लेंगे सिग्नल न्यूरोट्रांसमीटर की फॉर्म में। साइटॉन तक ये न्यूरोट्रांसमीटर जो है वो काम कर रहा है, है ना। पर अब वो न्यूरोट्रांसमीटर जो कि केमिकल हमारे पास तैयार हुए हैं, केमिकल्स जो एक्स्ट्रा आए हैं, अब इन्होंने कंडक्ट थ्रू होना है इसके ऊपर से। अब वो जो कंडक्शन होनी है that is also in the form of the electrolytes. ठीक है, positive and negative charges only. Done. अब वो पॉजिटिव नेगेटिव चार्जेस की जो कंडक्शन आनी है थ्रू the axon, वो कैसे आनी है? By the onset of generation कैसे होती है? The action potential is generated when the sodium ions get an influx. Influx मतलब क्या होता है? It's a rapid influx. Rapid influx का मतलब क्या है? कुछ टर्म्स आपको ऐसे ही यूज करनी पड़ती हैं, आप इसको चेंज नहीं कर सकते। ठीक है, when it is the conduction of the impulse through it. ठीक है, हमने दो तरह के इंपल्सेस पढ़े, एक है केमिकल, दूसरे हैं इलेक्ट्रिकल। ठीक है, केमिकल वाला तो आपको पता है न्यूरोट्रांसमीटर है, उसकी फॉर्म में आगे चला जाएगा, नर्व एंडिंग में चला जाएगा। पर वहीं पे अगर कोई इलेक्ट्रिकल इंपल्सेस आ रही है, electrical impulses are faster as compare to the chemical ones. ठीक है, अब इलेक्ट्रिकल इंपल्स भी जनरेट होनी है, वो हमेशा मेम्ब्रेन से होती है। Electrical impulses are all conducted through the membranes, not in the form of the neurotransmitter. Neurotransmitter is only a chemical जो कि यहाँ पे आया, आगे कंडक्शन दे देगा, थ्रू द नर्व एंडिंग चला जाएगा, ठीक है, वो डन है, राइट। अब यहाँ इलेक्ट्रिकली कैसे जाएगा, कैसे ये आगे आगे बढ़ता है, again look on to the this only, ये वाला सेम। अब मैं इसमें से इरेज कर रही हूँ आपकी सारी रिटर्न पार्ट जो आपने रेस्टिंग में लिख लिया। अब ये डायग्राम आप यही वाला बनाएँगे, ठीक है, बस मैं ये इरेज कर रही हूँ रिटर्न वाला पोर्शन। डायग्राम अब आप ये वाला कंटिन्यू करोगे, ठीक है। एक्शन पोटेंशियल में make another diagram, this one. अब एक्शन पोटेंशियल, अभी मैंने क्या बोला था, there is positive net charge on the outer side of the membrane, है ना, and net negative on the inner side, which is equalizing and making it polarized. ये पोलराइज्ड कंडीशन है। रेस्टिंग पे जो आपने पढ़ा था वो डीपोलराइज्ड कंडीशन था, यानी उसका जो कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट बना है उसके आयंस का वो नहीं था वहाँ पे, ठीक है, रेस्टिंग स्टेज पे। अभी यहाँ पे एक इम्बैलेंस क्रिएट होने वाला है। Why is that? Because there is an impulse which has to be conducted, है ना। वो इम्पल्स कहाँ पे जनरेट होती है? बिल्कुल एट द एज स्टार्टिंग पे शुरू होगी, ठीक है। लेट्स से यहाँ से अब इसने शुरू करना है इस पॉइंट से। अब क्योंकि मैंने क्या बोला कि सोडियम आयंस का रैपिड इन्फ्लक्स होगा, बाहर सोडियम आयन बहुत ज्यादा थे, है ना, अंदर कम थे कंपैरेटिवली। अब यहाँ पे क्या हुआ, इस साइड पे this has opened out a gate, ऐसा कुछ गेट खुलता नहीं है, बट यहाँ पे क्या है, ये पॉइंट जनरेट कर रहा है, सोडियम आयंस की परमेबिलिटी बढ़ा देगा एकदम से, ठीक है, एकदम से सोडियम आयंस की परमेबिलिटी बढ़ा देगा। जैसे ही सोडियम आयंस की परमेबिलिटी बढ़ी, बहुत सारे ढेर सारे सोडियम आयंस अंदर की तरफ इन्फ्लक्स हो जाएँगे, हो गए। अब उल्टा हो जाएगा ना, बाहर सोडियम आयंस की वजह से तो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज था, इस साइड पे सिर्फ, सिर्फ इस साइड को देखो, सारे को नहीं देखो, ठीक है, सिर्फ इस साइड पे बाहर सोडियम आयंस की वजह से ही नेट पॉजिटिव बाहर ज्यादा था। जब वो रैपिड इन्फ्लक्स हो गया तो वो अंदर आ गया, अब अंदर पॉजिटिव चार्ज आ गया, अंदर चार्ज पॉजिटिव हो गया, कंपैरेटिवली यहाँ नेगेटिव हो गया। Done. Rapid influx that led to the incoming, or you can say the permeability, high rise of the permeability at a site. किसी भी एक साइट पे बहुत ज्यादा हाई राइज आ जाएगा इसका परमेबिलिटी पे, और sodium ions rapid influx show करते हैं, rapid influx of sodium ions. Done, done जी, यहाँ तक क्लियर हो गया, ठीक है। नाउ व्हाट नेक्स्ट, अब ये तो हमारे गेट पे चैनल पे एक कंडक्शन हो गया कि अब ये नेट पॉजिटिव अंदर आ गया, पर इसने तो सारी उसकी जो पोलैरिटी है वही हिला दी, पॉजिटिव अंदर तो रह नहीं सकता, क्योंकि ये वापस इसको जब रेस्टिंग फेज पे जाना है तो ये पॉजिटिव को तो बाहर फेंकना ही पड़ेगा ना, नेगेटिव को वापस लाना ही पड़ेगा। अब यहाँ पे क्रिएट हो गया वो इम्पल्स जो फास्टली अब क्या करेगा, अब खुद को बैलेंस करने के लिए ये आगे आगे वाली साइड पे शिफ्ट हो।
अगली साइड पे जाएगा निकलने के लिए, पर निकलेगा नहीं। निकलने के लिए इसने निकलना कहाँ से है? एंड से, बिल्कुल लास्ट से। एक्सोनल मेम्ब्रेन के बाद जो नर्व एंडिंग की मेम्ब्रेन है उसके नेक्स्ट से, और वहाँ से ये जाएगा towards the next dendrite membrane. ठीक है, अब इसने क्या किया, ये पॉजिटिव चार्ज इसी वजह से, क्योंकि अब इसको बैलेंसिंग करनी है, अपनी पोलराइजेशन वापस लेके आनी है, वही पॉजिटिव नेगेटिव वाली जो फीचर्स थी उसकी वापस लेके आनी है। So now it shifted toward this. जब ये शिफ्ट हुआ पॉजिटिव टू नेगेटिव, नेगेटिव वापस इस जगह पे पहुंचेगा। समझ आया? नेगेटिव यहाँ आ गया, पॉजिटिव यहाँ पहुंचेगा। हुआ ना ऐसा? तभी तो बैलेंस करेगा ना वो। नेगेटिव इसकी जगह पे आ जाएगा, पॉजिटिव इसकी जगह पे। अब वापस यहाँ से भी इधर जाएगा। अंदर तो ये कंडक्शन हो रही है, पर क्या पॉजिटिव पॉजिटिव बैलेंस होंगे? नो, बाहर वाले भी चेंजेस आएँगे। तो मतलब यहाँ पे पॉजिटिव वापस, यहाँ नेगेटिव, क्योंकि पॉजिटिव नेगेटिव ने अपने आप का रिवर्सल नहीं करना। पॉजिटिव पॉजिटिव के साथ बैलेंस नहीं होगा, उसको डीपोलराइजेशन स्टेट पे रहना है। जिसने क्या कहा था कि बाहर पॉजिटिव अंदर नेगेटिव होने चाहिए, है ना? उल्टा है ना दोनों साइंस, देखो उल्टे हैं, हमने उल्टा लगाया सारे साइंस। अब यहाँ पे अगर नेगेटिव पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव नेगेटिव है, उल्टा चलेगा। फिर ये भी आगे आगे शिफ्टिंग दे रहे हैं, so this is also shifting and this way it continues till the end. अब लास्ट में जाके ये जो इम्पल्स आई थी हमारे पास, जो पॉजिटिव सोडियम आयंस की एक पॉजिटिव चार्ज आई थी, जब बिल्कुल एंड में जाके हमारी उस मेम्ब्रेन के पास पहुंचेगी जिस ऑर्गन को ये सिग्नल चाहिए था, वहाँ पे जाके ये रिवर्सल पॉसिबल हो पाएगा कि सोडियम आयंस जो रेस्टिंग पोटेंशियल, क्योंकि रेस्टिंग पोटेंशियल जनरेट कब होना है, रेस्टिंग पोटेंशियल कब जनरेट होना है बताओ? जब उसका काम डन हो गया ना, उसके बाद ही करेगा ना, इंपल्स लेके जाना था ले गया, अब उसके बाद वो रेस्टिंग स्टेज पे आएगा। जब इसकी लास्ट में जाके रेस्टिंग फेज आएगी, वापस उस समय पे ये सोडियम आयंस का रिवर्सल वापस बाहर और नेगेटिव नेट अंदर फिर जनरेट हो जाएगा, तब जाके होगा जब ये वापस रेस्टिंग फेज पे दोबारा पहुंचेगा। Done. So this way it is going on and on and on and on and hence shifting the positive and negative charges at the next side. Clear? इसकी वजह से ही ये थोड़ा फास्टर होता है, क्योंकि ये सिर्फ एक एक अपने पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज के बारे में बात कर रहे हैं, और चार्जेस का कंडक्शन आपको पता है इलेक्ट्रिसिटी फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, बटन ऑन करते हैं साथ ही वो ऑन हो जाती है, कितनी क्विकर है वो एक्शन, है ना? तो हमारी बॉडी के एक्शन तो उससे भी ज्यादा क्विकर है। डन। तो इसकी वजह से, क्योंकि ये यहाँ चार्जेस की बात कर रहे हैं। अब न्यूरोट्रांसमीटर्स के केस में क्या है, साइनेप्टिक क्लेफ्ट पे जाएगा, साइनेप्टिक क्लेफ्ट क्या होता है, वो जो गैप है, पढ़ा ना आपने, this is the neuron and this is the membrane, dendrite membrane, यहाँ पे उसने छोड़ा, फिर यहाँ से रिसेप्टर रिसीव करेंगे, फिर उसके बाद कंडक्शन देंगे, टाइम लगता है, है ना? सो कंपैरेटिवली है वो भी बहुत फास्ट है, that is also not slow, but this is comparatively quicker. Done.
केमिकल्स तो पैक्ड फॉर्म में जाते हैं, उनका आगे पीछे कोई एक्शन रिएक्शन नहीं है, वो तो पैक्ड है, उनके अंदर जो है वो मटेरियल्स इनकी चार्जेस को डिस्टर्ब नहीं करेंगे, ठीक है। वो तो बस फ्लूइड्स के थ्रू आगे आगे फ्लूइड्स है ना इसके अंदर, हाँ फ्लोट है, फ्लूइड है, फ्लूइड तो ऑब्वियसली फ्लोइंग ही है, है ना। Done. So this is only the chapter, this much is there. And एक इसके नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, that is the transmission of nerve impulse through the synaptic cleft. Cleft वाला मैं ऑलरेडी करा चुकी हूँ, फिर भी आपको थोड़ा सा दो मिनट का लेक्चर है वो दे दूंगी मैं, ठीक है, उस टॉपिक से। And your this chapter is also done. Okay, हाँ जी, anybody having any question and doubt?